हेलो फ्रेंट्स भारती पाटनी आज आपके लिए लेकर आई हूं अंगूर का जू सिंपल मगर बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी वी इन अंगूरों को मैंने अच्छी से धोलिया है और इनको इस तरीके से निकाल देंगे ईसे बारिक जट़ीया, और ले लेंगे इन्हें मिक्सी के जार में कि इस सारे डाल लेते हैं स्वाव के नुसरी नमक काला नमक डाल रही हूं और फूड़क सामें पाने डालूँगी लगभक ये आदा माला कप डालूँगी बाद में और डालेंगे लेकिन पहले इतना ही डालेंगे जिससे के अच्छे से पिस जाएनी तो पिसने में प्रॉब्लम होती है अच्छे से पिस गया है अब इससे चान लेते हैं एक बाउल में कुछ पिस के रेश होंगे वह निकल जाएंगे पूरा जूस निचे निकल जाएगा और कुछ रेशा रेशा होगा वह परेजाएगा चानना इससे बहुत ही जरूरी है तो इसमें जो रेशे होते हैं वह मूमे आएंगे तो वह अच्छे नहीं लगेंगे इस तरह कि इसे एकदब सिंपल जूस हम बना कर तयार कर लेंगे बार्ट हेल्दी जो ये देखें इसके ये रेशें हैं इसको अटा देतें हैं और इसे डाल लेते हैं एक ग्लास में चानकर तयार कर लिया है हमने ग्रैप्स का जूस इसे पोर कर लेते हैं ग्लास में जिसमें भी हमें सर्फ करना हो आप चाहें जैसे ग्लास में सर्फ कर सकते हैं मैं इसे इस ग्लास में सर्फ कर रहे हूं पहले डाल लेते हैं थोड़ी से गर्मियों का मौसम आ गया है कुछ ठंडा ठंडा पीने का मन करता है और वह हैल्दी भी हो तो इसे बना कर जरू ट्राइब कीजिए कई बार अंगुर होता है बहुत ज़्यादा खाने का मन नहीं करता है इस तरहीं से आप जूस बना के भी पी सकते हैं बहुत है बहुत है बहुत है यह है जूस यह हमारा बनकर तयार हुआ है इस गर्मियों में तरो ताजा करने वाला यह अंगूर का जूस आप भी इसे ट्राइ करके देखेगा और बताएगा कि आपको यह कैसा लगा वैसे तो यही टेस्ट इसका बहुत अच्छा है लेकिन आप चाहें तो थोड़ा से इसमें कारा नमक और डाल चकते हैं अपने टेस्ट के अनूसर तैयार है हमारा स्वादिस्ट अंगूर का बहुलेंगे हम दो-तीन पानी से ओ फिर इसका जूश बनाएगे आप चाहें तो इसमें चीनी के जगे आप इसमें भी टालजकते हैं और स्वाद बढ़ाने के लिए मैं डाल देते हो एक नीभू की स्लाइस भी तो आप भी बनाईए इस गर्मी के मौसम में स्वाधिस्ट और हेल्दी अंगुर का जूस और आनन्द लीजिए तो फ्रेंग्स आप लोग भी बनाकर देखिए मेरी इस रेसिपी को और बताएं अपने इंबब आपको यह कैसी लगी अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज इसे लाइक कीजिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए और साथ में लगी बैल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए जिससे की जब जब भी मैं रेसिपी अपलोड करूं आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे तो आप देखना चाहें जरूर देगे आप मुझे फेस्बुक और इंस्टागाम पर भी फोलो कर सकते हैं थैंकियो फर वाचिंग